Hello friend, welcome to stock research centre. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं LTI MINDTREE के स्टॉक के बारे में। LTI MINDTREE का जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट है वो कंपनी की तरफ से पब्लिश हो गया है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट हैं वो यहाँ पे कैसे रहे। यहाँ पे अगर मार्केट कैप की बात की जाए तो थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं। एक लाख चालीस हजार करोड़ का यहाँ पे जो मार्केट कैप है वो LTI MINDTREE होल्ड करता है। इसने जो हाईएस्ट लगाया था प्राइस वो यहाँ पे चौंसठ सौ तैंतालीस रुपए का लगाया था और इकतालीस सौ तिरपन रुपए का लो बनाया था। प्राइस टू अर्निंग रेशियो की बात की जाए तो यहाँ पे तीस पॉइंट सिक्स के आसपास इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो है। बुक वैल्यू यहाँ पे सिक्स सेवेंटी सिक्स है। डिविडेंड यील्ड यहाँ पे ये प्रोवाइड करता है वन पॉइंट टू सेवन का। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे बत्तीस और पच्चीस है। फेस वैल्यू स्टॉक की एक देखने को मिल रही है। मुद्दे की बात यहाँ पे आती है कि यहाँ पे चार्ट पे आते हैं, चार्ट पे प्राइस टू अर्निंग रेशियो लगाते हैं तो इसका जो दस साल का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव पॉइंट थ्री है और अभी एक ट्रेड हो रहा है ट्वेंटी थर्टी पॉइंट सिक्स पे। ये IT sector का पहला यहाँ पे स्टॉक है जो यहाँ पे अपने median price to earning ratio से ऊपर ट्रेड हो रहा है। तो ये देख सकते हो। और तो थोड़ा सा प्रीमियम पे ट्रेड हो रहा है। और प्राइस की भी बात की जाए तो प्राइस भी अपने सपोर्ट लेवल के आसपास ही आ रहा है। यहाँ पे चार हज़ार के आसपास अभी प्राइस आ सकता है, पॉसिबिलिटी है यहाँ पे। पीयर्स में यहाँ पे टीसीएस है, इन्फोसिस है, एचसीएल टेक है, विप्रो है और LTI MINDTREE है। क्वार्टरली रिजल्ट की अगर बात की जाए तो इनकी जो सेल्स है क्वार्टर वाइज यहाँ पे देख सकते हो। इस क्वार्टर में यहाँ पे पिछले क्वार्टर का कंपैरिजन सेल्स कमाई है और लास्ट ईयर के कंपैरिजन यहाँ पे सेल्स बढ़ी है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की अगर बात की जाए तो पंद्रह सौ छत्तीस करोड़, लास्ट क्वार्टर पंद्रह सौ पचासी करोड़ आया था और लास्ट ईयर सेम क्वार्टर सोलह सौ चार करोड़ आया था। तो यहाँ पे जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो यहाँ पे ईयर वाइज भी कम है और क्वार्टर वाइज भी यहाँ पे कम देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की अगर बात करते हैं तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में भी सिमिलर चीजें देखने को मिलेंगी और सिमिलर चीजें यहाँ पे नेट प्रॉफिट में भी देखने को मिलेंगी। नेट प्रॉफिट आया है इलेवन हंड्रेड वन करोड़ के आसपास। लास्ट क्वार्टर यहाँ पे इलेवन सिक्सटी नाइन करोड़ आया था और लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में इलेवन फोर्टीन करोड़ आया था। तो ईयर वाइज भी यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी, नेट प्रॉफिटेबिलिटी में ड्रॉप है और क्वार्टर वाइज भी नेट प्रॉफिटेबिलिटी में ड्रॉप है। रेवेन्यू में भी यहाँ पे ड्रॉप दिखाई पड़ रहा है। सारे मुद्दे पे यहाँ पे रिजल्ट थोड़ा सा वीक साइड दिखाई पड़ रहा है। ईयर वाइज अगर यही कंपैरिजन किया जाए तो ईयर वाइज अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट दिखाई पड़ रहा है।
टोटल पैंतीस हज़ार पाँच सौ सत्रह करोड़ की सेल्स इस ईयर यहाँ पे देखने को मिली है और लास्ट ईयर तैतीस हज़ार एक सौ तिरासी करोड़ देखने को मिला था। प्रॉफिटेबिलिटी में भी बहुत ज़्यादा खास इम्पैक्ट नहीं है। पैंतालीस सौ पचासी करोड़ यहाँ पे इस क्वार्टर आया है, इस ईयर आया है फाइनेंशियल और लास्ट फाइनेंशियल ईयर चौवालीस सौ दस करोड़ के आसपास आया था। तो प्रॉफिटेबिलिटी में भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं डाला है और बैलेंस शीट तो स्ट्रेंथन होगी ही यहाँ पे क्योंकि कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है, लॉस मेकिंग नहीं है, प्रॉफिट मेकिंग है तो कंपनी का जो बैलेंस शीट है, रिजर्व है, वो यहाँ पे बढ़ता ही जाएगा। कैपिटल वर्क इन प्रोसेस में भी बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है, चार सौ सड़सठ करोड़ के आसपास ही कैपिटल वर्क इन प्रोसेस में पैसा है। बोरोइंग भी ये अच्छा खासा लिए हैं, ये देख सकते हो 2000 करोड़ बोरोइंग लिए हैं। तो ये चीजें भी यहाँ पे आपको दिखाई पड़ेंगी। बात करते हैं यहाँ पे इन्वेस्टर की। इन्वेस्टर में कौन-कौन से किस-किस के पास यहाँ पे इस शेयर की होल्डिंग है। छाछठ सॉरी अड़सठ परसेंट प्रमोटर के पास ही है, सात परसेंट से आठ परसेंट यहाँ पे एफ I I के पास है, डी I I के पास यहाँ पे साढ़े तेरह परसेंट है, डी I I ने स्टेक बढ़ाया है और पब्लिक ने का भी यहाँ पे स्टेक पहले बढ़ा था, अभी यहाँ पे कम हो गया क्योंकि डी I I वो परचेस कर लिया है। तो वो चीजें यहाँ पे है। मेजोरिटी ऑफ जो होल्डिंग है नब्बे परसेंट से ज्यादा वो बड़े प्लेयर के पास ही है। एक बार टेक्निकल चार्ट पैटर्न भी देख लेते हैं। टेक्निकल चार्ट पैटर्न में ये जो सपोर्ट है, सपोर्ट की तरफ यहाँ पे स्टॉक आता हुआ यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। तो ये जो सपोर्ट है, ये सपोर्ट करीबन यहाँ पे चार हजार उनतालीस सौ से चार हजार के आसपास बन रहा है। तो इस लेवल तक यहाँ पे स्टॉक आता है। अगर ये इसको डाउन साइड ब्रेक करता है तो यहाँ पे फर्दर डाउन साइड पॉसिबल होगा। तो वो चीजें यहाँ पे पॉसिबिलिटी है। पाँच साल का जब चार्ट लगाते हैं तो पाँच साल के चार्ट में भी यहाँ पे सिमिलर चीजें यहाँ पे दिखाई पड़ेंगी। और जो नेक्स्ट सपोर्ट है, अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो वो करीबन यहाँ पे बहुत नीचे सपोर्ट है, तो यहाँ तक तो आएगा नहीं। अगर आता भी है तो देखना पड़ेगा कि मार्केट इसके बाद नेक्स्ट सपोर्ट कौन सा कंसीडर करता है। एक सपोर्ट ये भी है, करीबन छत्तीस सौ के आसपास का यहाँ पे सपोर्ट है। दूसरा सपोर्ट उनतालीस सौ चार हजार अगर ब्रेक करता है तो यहाँ तक डाउन साइड पॉसिबल हो सकता है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पे नए वाले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर लीजिएगा।